दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Gender Sensitization Certificate के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, Gender Sensitization Certificate जो है हमें अपनी गाड़ी के Fitness को रिन्यूअल करने के लिए या फिर कमर्शियल लाइसेंस को रिन्यूअल करने के लिए चाहिए होता है। और दोस्त Gender Sensitization Certificate को जो है ऑनलाइन प्रोवाइड करने के लिए दिल्ली सरकार द्वारा जो है मानस फाउंडेशन को जो है रजिस्टर करा गया है, जो कि आपको सर्विस प्रोवाइड करती है, आपको सर्टिफिकेट बनाकर देती है। और इसके लिए जो है इस सर्टिफिकेट को पाने के लिए आपको एक घंटे की ऑनलाइन क्लास लेनी पड़ती है और ये जो है क्लास जो है मानस फाउंडेशन द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों इसका जो सर्टिफिकेट पाने का जो प्रोसेस है वो है तीन स्टेप में। सबसे पहला स्टेप जो है आपको मानस फाउंडेशन के नंबर पर जो है एक व्हाट्सएप पे अपना लाइसेंस या फिर आरसी की कॉपी सेंड करनी होगी। दूसरा, वहां से जब link आ जाए तो उस link को जो है फॉर्म फिल करना होगा ऑनलाइन, और फॉर्म कैसे फिल होगा आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तीसरा स्टेप जो होता है दोस्तों, जूम ऐप पर क्लास लेना। जब क्लास ले लेते हैं आप तो अगले दिन आपके पास व्हाट्सएप पे ही सर्टिफिकेट आ जाता है। तो जो सबसे पहला स्टेप है दोस्तों वो है आपको अपने लाइसेंस या फिर आरसी उसको जो है इस नंबर पर व्हाट्सएप कर देना है। ये है मानस फाउंडेशन का रजिस्टर्ड नंबर। सबसे पहले आपको अपने इस नंबर को सेव कर लेना है और सिंपली आपको लाइसेंस या फिर जो है आरसी की साफ सी फोटो खींच के इस नंबर पर व्हाट्सएप कर देना है। व्हाट्सएप करते ही दोस्तों वहां पर आपको फॉर्म भरने के लिए एक link आ जाएगा कुछ इस तरीके का। तो दोस्तों चलिए link पे, अ, link ओपन करने का डिटेल्स कैसे भरेंगे, क्या-क्या जानकारी भरनी होगी, मैं आपको लाइव करके दिखा लेता हूँ। दोस्तों आपके व्हाट्सएप पर इस तरीके से link आ जाएगा, ये आप देख सकते हैं link. इस link को कॉपी करके मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा ताकि आप डायरेक्ट वहां से link पे क्लिक करके अपना फॉर्म भर सके। और साथ ही साथ आप व्हाट्सएप पे, अ, मैसेज करके आपको link मिल ही जाएगा। तो सिंपली इस link को आपको ओपन कर लेना है और जिस भी ब्राउज़र में आप ओपन करेंगे उसमें आपकी ईमेल आईडी डली होनी चाहिए, जब भी आप फॉर्म भरा जाए आगे बढ़ेगा। और अगर ईमेल आईडी नहीं डली तो आपको लॉगिन कर लेना। जैसे आप इस link पे क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर जैसे अगर आपका ब्राउज़र में ईमेल आईडी डला हुआ तो डायरेक्ट फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पर अभी ईमेल आईडी नहीं डली है तो हम इस link को कॉपी करके दूसरे ब्राउज़र में ओपन कर लेते हैं जिसमें जो है link ऑलरेडी है, जिसमें जो है ईमेल आईडी ऑलरेडी डली है। दोस्तों हमें link ओपन कर लेना है। link ओपन करने के बाद एक पेज ऐसा खुल जाएगा, इस तरीके का पेज खुलेगा दोस्तों। तो आपके सामने इस तरीके का पेज खुल जाएगा। यहाँ पर जो है हमें सारी डिटेल्स फिल करनी होगी लाइसेंस की या फिर जो है हमें आरसी की। तो सबसे पहला जो सवाल है वो है दोस्तों, मैं पढ़ के दिखा देता हूँ और थोड़ा सा जूम करके दिखा दूँ। यहाँ पर जो है ड्राइवर का नाम इन कैपिटल लेटर्स, ड्राइवर का ही नाम लिखे, यानी कि जो आपके आरसी पर या फिर जो है आपके ड्राइविंग लाइसेंस पे जो नंबर है, नाम है वही फिल करें। और फिल करने के लिए आपको कैपिटल वर्ड में फिल करना है, स्मॉल में नहीं, कैपिटल में, बड़े अक्षरों में भरना है, ठीक है। उसके बाद दूसरा सवाल है पिता का नाम। पिता का नाम दोस्तों आपका ड्राइवर के जो पिताजी का नाम है लाइसेंस पे लिखा है वही यहाँ पर फिल करना है और वो भी कैपिटल में ही फिल करना है।
पिताजी का नाम फिल करने का तीसरा जो सवाल है दोस्तों यहाँ पर है, आपको एक व्हाट्सएप नंबर फिल कर देना है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, क्योंकि इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूँ। तीसरे सवाल में दोस्तों आपको अपना व्हाट्सएप नंबर फिल कर देना है, जिसपे आपको जूम और जूम आईडी पासवर्ड भेजा जाएगा। चौथे सवाल के अंदर दोस्तों आपको अपने ड्राइविंग लाइसेंस का नंबर फिल कर देना है। यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस नंबर फिल करने का दोस्तों पांचवें सवाल में दोस्तों आपको फिटनेस की वैधता की तारीख यानी कि फिटनेस कब एक्सपायर होने वाला है, एक्सपायरी डेट फिल करनी है। और अगर आप जो है आपके पास लाइसेंस रिन्यू कर रहे हैं तो आप जो है लाइसेंस की एक्सपायरी डेट यहाँ पर फिल कर देंगे। और अगर आप गाड़ी का Fitness Renewal करना चाहते हैं तो फिटनेस की डेट यहाँ पर फिल कर देंगे। तो दोस्तों कैलेंडर की मदद से हम या तो लाइसेंस की या फिर फिटनेस की डेट फिल कर देंगे, एक्सपायरी डेट। अगला सवाल है ट्रेनिंग सेलेक्ट करने का। ट्रेनिंग वाले पे क्लिक करने का फिटनेस या रिन्यूअल। अगर आप लाइसेंस रिन्यू करना चाहते हैं तो रिन्यूअल सेलेक्ट कर लेंगे और गाड़ी का Fitness Renewal करना चाहते हो तो फिटनेस वाहन सेलेक्ट कर लेंगे। गाड़ी नंबर केवल फिटनेस के लिए या रिन्यूअल के लिए लाइसेंस नंबर लिखिए। अगर आप लाइसेंस को रिन्यू करना चाहते हैं तो लाइसेंस का नंबर लिखेंगे और गाड़ी का Fitness Renewal करना चाहते हैं तो यहाँ पर गाड़ी का नंबर फिल कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर वाहन कैटेगरी, वाहन कैटेगरी में आपकी गाड़ी किस तरीके की है वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। ऑटो, टैक्सी, बस, ग्रामीण सेवा है, या फिर अगर आपके लाइसेंस पे एलएमवी लिखा है तो आप टैक्सी सेलेक्ट कर लेंगे। और अगर आप Fitness Renewal करना चाहते हैं तो किस गाड़ी का Fitness Renewal करना चाहते हैं वो गाड़ी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। अगला सवाल है दोस्तों ट्रेनिंग सेंटर, तो आपके नियर बाय जो भी ट्रेनिंग सेंटर पड़ेगा चारों में से वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगला बॉक्स है दोस्तों लाइसेंस की फोटो अपलोड करें। ड्राइवर अपने लाइसेंस की फोटो साफ लगाए। यहाँ पर जो है ड्राइविंग लाइसेंस अपलोड करना है। कैसे अपलोड करना है सिंपली अभी मैं बता देता हूँ। और नीचे वाले बॉक्स में इस वाले में देख रहे हैं आरसी की फोटो अपलोड करना है। अगर आप फिटनेस भी रिन्यू करना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ पर आरसी करेंगे। अगर लाइसेंस सिर्फ करना चाहते हो तो यहाँ पर कर लेंगे। तो ऐड पे क्लिक करना है, अटैच फाइल पे क्लिक करना है, select file from your device पे क्लिक कर देना है। अगर आप फोन से कर रहे होते तो वहाँ पे कैमरे का भी ऑप्शन आता है, डायरेक्ट आप फोटो खींच के अपलोड कर सकते हैं। नहीं तो इस तरीके से अगर कंप्यूटर से कर रहे हैं तो सेलेक्ट फाइल कर लेंगे। फाइल जो है वो अपलोड हो जाएगी। अपलोड होने के बाद दोस्तों ये ऑप्शन दिखेगा अपलोड पे क्लिक करने का। सिंपली आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं आपकी फाइल जो है अपलोड होने लगती है, ऊपर शो हो जाता है। फाइल अपलोड होने के बाद यहाँ पर फाइल शो हो जाती है। और अगर आपको आरसी भी अपलोड करनी है, अगर आप Fitness Renewal करना चाहते हैं तो आरसी भी अपलोड इसी तरीके से कर देंगे। उसके बाद आपको फॉर्म सबमिट कर देना है। जैसे आप फॉर्म सबमिट कर देते हैं दोस्तों तो अगले दिन आपके मोबाइल फ़ोन पर जूम ऐप का आईडी पासवर्ड आ जाता है। तो दोस्तों देखा फाइनली हमने फॉर्म फिल कर लिया है। फॉर्म फिल करने का दोस्तों नेक्स्ट डे हमारे पास लिंक आ जाएगा और उसमें टाइमिंग होएगी कि इतने बजे से इतने बजे तक की हमारी क्लास लगेगी। तो हमें पहले ही जूम ऐप डाउनलोड करके रख लेना है। जूम ऐप का आईडी पासवर्ड भी हमारे पास आ जाएगा। तो जिस समय जो है हमारी क्लास का टाइम है उस समय हमें जूम आईडी पर जूम ऐप पर लॉगिन कर लेना है आईडी पासवर्ड की हेल्प से और क्लास ले लेनी है एक घंटे की।
उसके बाद जो है सर्टिफिकेट हम ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं।
काम आता है।
दोस्तों ड्राइविंग License Renew कैसे होता है उस टॉपिक पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है।
जेंडर।
फिटनेस पे भी जल्दी ही वीडियो बना दूंगा। इन वीडियोस का link आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप वीडियो के एंड में जब आप पहुंचेंगे तो वहां भी आपको इन वीडियोस को देखने को मिल सक मिल जाएगा। तो दोस्तों कैसी लगी इन्फॉर्मेशन? I hope की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जैसा लाइक एंड शेयर कर दें, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपने चैनल पर डालता रहूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।